Hello friends, DK Sinha this side. पिछले वीक में भारतीय शेयर बाजार काफी वोलेटाइल, कमजोरी भी देखी गई मार्केट में, ब्रॉडर मार्केट में कमजोरी देखी गई। अब ये सारे इलेक्शंस के कारण क्या हो रहा है, क्योंकि हमारे देश में जनरल इलेक्शन है जो दो तीन दिन के अंदर में उसका अनाउंसमेंट हो जाएगा। तो stock market में इलेक्शन का क्या इफेक्ट आता है और technical analysis के अनुसार प्राइस चार्ट क्या हमें इंडिकेट कर रहे हैं, nifty, बैंक nifty और फिन nifty में, इसकी चर्चा करें। वैसे दोस्तों, इस चैनल पे हमने प्री इलेक्शन के बारे में एक वीडियो बनाया था, आपको याद होगा कि पहली सिचुएशन है इलेक्शन को अगर हम देखें तो इलेक्शन के पहले छह महीने में मार्केट बुलिश रहता है। ये पिछले ग्यारह इलेक्शंस की बात हम लोगों ने की थी और एवरेज रिटर्न जो रहता है काफी फिनोमिनल रहता है। और इस साल भी हमने देखा कि इलेक्शन के छह महीने पहले से एक शानदार रैली देखी गई मार्केट। दूसरी सिचुएशन आती है कि इलेक्शन के बाद क्या, तो अगर हम पिछले पांच इलेक्शंस की बात करें तो 1999, 2004, 2009, 2014 एंड 2019, तो इनमें से चार बार पांच में से nifty फिफ्टी बुलिश रहा इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस होने के बाद। और हम सभी जानते हैं कि भारतीय शेयर बाजार के इतिहास का सबसे स्ट्रांग बुल मार्केट रहा है 2004 से लेकर 2007 के पीरियड। अभी भी आप चार्ट में जाके उसको स्टडी करके देखिए तो इंडियन stock market का सबसे स्ट्रांग बुल मार्केट उस पीरियड में रहा है, जहां जो भी करेक्शन हुए हैं वो या तो शैलो करेक्शन हुए हैं या टाइम करेक्शन। और बैंक nifty ने भी अच्छा खासा रिटर्न दिया है। अब लॉन्ग टर्म आउटलुक की बात अगर करें, एक तो हो गया इलेक्शंस, एक मेजर इवेंट्स है, लेकिन लॉन्ग टर्म में पर्सपेक्टिव में देखें तो मार्केट हमेशा अच्छा रिटर्न देता है। nifty की बात करें तो सेकुलर ट्रेंड जो है उसका वो बुलिश रहता है। तो यस, वोलेटिलिटी मार्केट में आएगी, लेकिन अभी भी अगर हम देखें तो लास्ट वीक में जो करेक्शन हुआ है तो ब्रॉडर ट्रेंड जो मार्केट का है वो बुलिश है। यस, इलेक्शन के टाइम पर बहुत सारे सेंटिमेंट्स में परिवर्तन आएगा, अलग-अलग तरह की न्यूज आएंगी और मार्केट पार्टिसिपेंट्स हर व्यक्ति उसको अलग-अलग तरीके से परसीव करेगा। तो इस वीडियो में हम पहले मार्केट का एक ब्रॉडर आउटलुक लेंगे कि मार्केट ने पिछले वीक में परफॉर्म कैसा किया, मार्केट का सेंटिमेंट्स क्या है, फियर एंड ग्रीड इंडेक्स हमें क्या इंडिकेट कर रहे हैं, और उसके बाद चलेंगे प्राइस चार्ट के ऊपर में, जहाँ nifty, बैंक nifty और फिन nifty की technical analysis करेंगे, price action को समझेंगे और आने वाले सप्ताह में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, उसको निकालने की चेष्टा करेंगे। दोस्तों, वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। अगर हम लास्ट वीक में इंडियन stock market के परफॉर्मेंस को देखें, अगर हम मेजर सेक्टर्स की बात करें जिनका वेटेज nifty 50 में काफी साइजेबल वेटेज है, अराउंड 75% का, तो सारे सेक्टर बेरिश थे, केवल आईटी सेक्टर को छोड़ के। फाइनेंशियल्स में गिरावट दर्ज की गई 1.72% की वीक ऑन वीक बेसिस पे। वहीं आईटी सेक्टर बुलिश था 1.08% से, और एफएमसीजी सेक्टर में गिरावट थी लेकिन बहुत सब्सटैंशियल नहीं थी, 0.46% की गिरावट। वहीं ऑयल एंड गैस सेक्टर में एक मासिव गिरावट देखी गई 6.03% की वीक ऑन वीक बेसिस पे। और मिड कैप इंडेक्स जो 50 स्टॉक्स को रिप्रेजेंट करता है उसमें गिरावट बहुत बड़ी गिरावट थी 4.32% की। और उसी तरीके से nifty स्मॉल कैप इंडेक्स जो 50 स्टॉक्स का इंडेक्स है उसमें और भी अधिक गिरावट थी 5.17%। इससे क्या विदित होता है कि ब्रॉडर मार्केट में लास्ट वीक में कमजोरी देखी गई। जब ब्रॉडर मार्केट में गिरावट थी तो फ्रंटलाइन इंडेक्स में गिरावट ऑब्वियस तरीके से होगी, तो nifty 50 में काफी बड़ी गिरावट थी 2.09% से ये सिंगल वीक में टूट गया। वहीं बैंक nifty में गिरावट थोड़ा और अधिक थी, 2.6% से ये वीक ऑन वीक बेसिस पे गिर गया। वहीं प्राइवेट सेक्टर बैंक में गिरावट काफी थी 2.2%, लेकिन मेजर कल्प्रिट था public sector bank. Public sector bank में गिरावट थी 7.9% की, जो एक मासिव गिरावट। वैसे पब्लिक सेक्टर बैंक ने काफी बड़ी रैली भी दिखाई है, तो अगर रैली से कंपेयर करें तो 7.9% की गिरावट बड़ी नजर नहीं आती है, लेकिन सिंगल वीक में इस तरह का सेल ऑफ कुछ बातों को इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं मार्केट का सेंटिमेंट्स पब्लिक सेक्टर बैंक के स्टॉक्स के प्रति चेंज होता हुआ नजर आ। तो लास्ट वीक में इतनी बड़ी गिरावट पब्लिक सेक्टर बैंक के इंडेक्स में, nifty पीएसयू बैंक के इंडेक्स में चिंता का विषय जरूर है। आप क्या सोचते हैं कि इतनी बड़ी गिरावट पब्लिक सेक्टर बैंक्स में क्यों देखी गई पिछले वीक में? आप अपने ओपिनियन को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखिए। अब बात करते हैं मार्केट के सेंटिमेंट्स। मार्केट मूड इंडेक्स की जो फियर एंड ग्रीड को इंडिकेट करता है nifty 50 के प्रति, तो मार्केट के सेंटिमेंट्स में सरप्राइजिंगली बहुत ज्यादा परिवर्तन नहीं आया। मार्केट मूड इंडेक्स जब मार्केट की समाप्ति हुई लास्ट वीक में तो उसकी रीडिंग थी 43.39। इसका तात्पर्य है कि ये फियर जोन में है और एक सप्ताह पहले भी हमने देखा कि वो फियर ही जोन में था और उसकी रीडिंग थी 34.23। इसका मतलब रीडिंग इंप्रूव की है जबकि मार्केट गिरा है, तो देयर इज अ डाइवर्जेंस। तो चलिए दोस्तों, अब स्ट्रेट अवे चलते हैं प्राइस चार्ट पर और प्राइस चार्ट पर technical analysis करते हैं और अपने आप को तैयार करते हैं आने वाले वीक के लिए कि क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हो सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
ये nifty 50 इंडेक्स का वीकली प्राइस चार्ट है। लास्ट वीक में जैसा अभी हमने चर्चा की कि 2.09% से गिर गया और इसकी क्लोजिंग प्राइस थी 22,023.35। तो फाइनली 22,000 के एक साइकोलॉजिकल लेवल को nifty डिफेंड करता हुआ नजर आया। लेकिन अगर यहाँ पे price action को ध्यान से देखें तो प्रायर वीक में यहाँ पर एक हैंगिंग मैन का फॉर्मेशन था जो मार्केट के एग्जॉशन को इंडिकेट कर रहा था, और लास्ट वीक की कैंडल एक बेरिश एनगल्फिंग कैंडल है जिसने पिछले 3 सप्ताह के ट्रेडिंग सेशन को एनगल्फ कर दिया, जो सडनली मार्केट में एक कमजोरी को इंडिकेट करता है। एक चीज और अगर हम यहां देखना चाहें तो पिछले यहां पर भी बेरिश एनगल्फिंग बनी थी तो एक वीक और करेक्शन हुआ था। इसके पहले देखें यहां पर एक वन ब्लैक क्रो का फॉर्मेशन हुआ था, मार्केट उसके बाद और अधिक गिरा था।
और, और भी पीछे जाके देखें हम तो कभी भी मार्केट में जब पहले वीक में करेक्शन होता है तो बहुत रेयरली मार्केट ऊपर जाता है, खास करके जब बेरिश एनगल्फिंग का फॉर्मेशन होता है। आप यहाँ पर भी जाके देखिए, बेरिश एनगल्फिंग नहीं होने के बावजूद भी मार्केट गिरा है। इस जगह पे भी मार्केट गिरा है, इस जगह पे भी मार्केट गिरा है। इस जगह पे अगर हम ध्यान से देखें तो बेरिश एनगल्फिंग नहीं था, ये जो था ये बेरिश पियर्सिंग था और मार्केट बाउंस बैक कर गया। तो पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन रही है कि मार्केट के गिरने की संभावना और अधिक हो सकती है। तो पहले तो हम यहाँ देखें price action को, तो price action के अनुसार हम यहाँ पर पहले रिट्रेसमेंट एनालिसिस करते हैं। ये देखिए प्रायर इंपल्सिव वेव है, ये वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है। तो इसके अनुसार अगर हम एक रिट्रेसमेंट की एनालिसिस करने की कोशिश करें तो देखिए मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूं। तो यहाँ पर जो क्रिटिकल लेवल्स होते हैं रिट्रेसमेंट के, उन्हें हम मार्क करते हैं। तो पहला लेवल है 38.2%, ये मैंने इसे मार्क कर लिया यहाँ पर। और दूसरा मैं मार्क करूंगा गोल्डन रेशियो, जो 61.8% का रिट्रेसमेंट लेवल है, ये मैंने इसे मार्क किया। अब ये दो रिट्रेसमेंट लेवल काफी सिग्निफिकेंट एंड इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो यहां पर अगर हम देखें पहले रिट्रेसमेंट लेवल पे तो क्या वैल्यू आती है 21,840। तो इसे हम 21,800 का लेवल मार्क कर देते हैं। अब यहां पर नेक्स्ट लेवल क्या आता है गोल्डन रेशियो का, ये आता है 21,650 का, 21,650 का। ये दो लेवल हमने इसलिए मार्क किए दोस्तों क्योंकि ये सिग्निफिकेंट लेवल है। अब इसको हम थोड़ा सा प्राइस को एडजस्ट करते हैं, एडजस्ट करके एक और लेवल खींचते हैं। ये आप देखिए इस जगह पे मैंने लेवल खींचा। ये लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है? ये लेवल है 21,900 का, 21,900 का। ये क्यों सिग्निफिकेंट है? यहां देखिए प्राइस का रिजेक्शन है, प्राइस का मल्टीपल कई वीक तक रिजेक्शन रहा है और यहां पर प्राइस उसको ऊपर में गई बट मासिव सेल ऑफ देखा गया यहाँ। तो कहीं ना कहीं ये लेवल जो है जहां पर लार्ज लोअर शेडो का फॉर्मेशन पहले भी रह चुका है, तो फाइनली 21,800 से 21,900 का जोन जो है वो इमीडिएट डिमांड एरिया हमें समझ में आ रहा है। और उसका लेवल जब टूटा तो फिर दोस्तों ये आप देखिए करीब 21,650 पे गिरने की संभावना को हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं। और ये करीब करीब इस one white soldier candlestick pattern का मीडियन भी निकल के आएगा। मैंने एक्यूरेटली कैलकुलेट नहीं किया है बट विजुअल ऑब्जर्वेशन से वो समझ में आता है।
अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में और डेली प्राइस चार्ट में समझने की कोशिश करते हैं। तो डेली प्राइस चार्ट में सबसे पहले मैं एक ट्रेंड लाइन खींचूंगा, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये मैंने ट्रेंड लाइन खींची। अब इस ट्रेंड लाइन को ध्यान से देखें, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट और यहाँ पे प्राइस सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है पिछले तीन ट्रेडिंग सेशंस। तो इसका मतलब क्या है, इस ट्रेंड लाइन का अगर ब्रेकडाउन हुआ तो प्राइस फिर बहुत बड़ी संभावना है कि इस लेवल को, इस डिमांड जोन को तोड़ सकती है। यहाँ पहले सपोर्ट यहाँ रहा है, यहाँ रहा है, यहाँ रेजिस्टेंस रहा है और ये देखिए आइलैंड का फॉर्मेशन हुआ था, ये वो लेवल है। तो इसका मतलब ये बड़ा क्रिटिकल लेवल है nifty 50 में 21,800 से 21,900। और EMA 55 की वैल्यू क्या आ रही है, 21,800 आ रही है। तो इसको मैं अब 21,800 कोऑर्डिनेट भी फिक्स कर देता हूं 21,800, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है। क्योंकि इस लेवल के प्राइस नीचे जाने का तात्पर्य है कि ये डिमांड एरिया के भी प्राइस नीचे जाएगी और साथ में EMA 55 का भी ब्रेकडाउन होगा, जो काफी दिनों से करेक्शन के दौरान में नहीं हुआ है nifty 50 में। इसके अलावा और क्या संभावना हो सकती है, गौर से देखें price action को। ये लेफ्ट शोल्डर हो सकता है, ये हेड हो सकता है और प्राइस पुल बैक करके फिर ऐसा कुछ ब्रेकडाउन दे, और अगर ऐसा होता है तो फिर कहां तक गिरने की संभावना nifty की हो सकती है, उसे एक बार कैलकुलेट करते हैं। तो मैं इसको गिरने की संभावना यहीं कहीं ब्रेकडाउन होगा तो फिर देखिए ये गिरने की संभावना 21,690 और उसके बाद 21,450 के आसपास लेवल निकल रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि ये क्रिटिकल लेवल पे आज की डेट में nifty ट्रेड हो रहा है। यहां पे ध्यान से देने वाली बात क्या है कि price action को अगर देखें तो प्राइस ने यहाँ डोजी का फॉर्मेशन किया, बेरिश एनगल्फिंग का कैंडल बना। अब अपसाइड मूव में ये जो लेवल है, ये लेवल ध्यान से देखिए, ये बड़ा सिग्निफिकेंट लेवल है। प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का ये सपोर्ट था, प्राइस का सपोर्ट था और ये करीब करीब कैंडल का मीडियन आएगा जो बेरिश कैंडल है। तो अगर हम price action के अनुसार एक लेवल को मार्क करें तो ये देखिए करीब लेवल आता है, ये लेवल सिग्निफिकेंट लेवल है। थोड़ा सा इसको और ऊपर ले जाते हैं, फाइन ट्यून करते हैं, तो ये करीब लेवल आता है बाईस हजार तेईस सौ, बाईस हजार तीन सौ का लेवल ये निकल के आता है। तो इसे मार्क कर लेते हैं 22,300।
ये सारी एनालिसिस लाइव आपको एक्सप्लेन करते हुए बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको price action के अनुसार कैसे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क करते हैं, ये भी जानकारी हो सके। मैं एक और लेवल को खींचता हूं, ये आप ध्यान से देखिएगा। ये लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इस लेवल में प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है। यहाँ प्राइस ऊपर भी गई, सस्टेन नहीं कर पाई, और यहाँ बंच ऑफ मूविंग एवरेजेस हैं और वो है ईएमए 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज 21 पीरियड। तो ये लेवल निकल के आता है, अ, 21,200 का लेवल, 21,200 का लेवल निकल के आता है। तो इसे भी मार्क कर लेते हैं प्राइस चार्ट पे। तो मेरे नजरों में इमीडिएट जो सप्लाई जोन है 21,200 से 21,300 है, जो आने वाले वीक में nifty को इस लेवल के ऊपर में जाने में दिक्कत पहुंचाएगा। और भी एक तरीके से हम समझ सकते हैं, यहाँ पे अगर मैं ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा ऐसे खींचूं, ये देखिए मैंने ट्रेंड लाइन को खींचा, इस ट्रेंड लाइन में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है। तो ये ट्रेंड लाइन भी इसी जोन में इंटरवीन कर रही है, जो एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगी, क्योंकि इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो चुका है जो पहले सपोर्ट थी। तो इसका मतलब ये है कि ये ट्रेंड लाइन अपने आप में एक रेजिस्टेंस के रूप में साबित होगी। अब nifty में अपसाइड मूवमेंट तभी चालू होगा जब प्राइस, एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूं, 22,430 के ऊपर जब तक कोई कैंडल क्लोज नहीं होती है, मार्केट में इस तरह से ही वॉलेटिलिटी रहेगी और नैरो रेंज में मार्केट ट्रेड होता रहेगा। यहां पर देखिए दोस्तों, मोमेंटम को एक बार नजर डालते हैं ताकि और क्लैरिटी आ सके। तो यहां पर आप देखिए, फोर्स इंडेक्स जो है ऑलरेडी बेरिश टेरिटरी में है, और यहाँ पे आरएसआई की बात करें तो आरएसआई भी 60 के ऊपर जाने में स्ट्रगल कर रहा है, जो टिपिकल साइडवेज मूवमेंट को इंडिकेट करता है। चलिए अब बढ़ते हैं बैंक nifty के प्राइस चार्ट में और बैंक nifty की technical analysis करते हैं। अब हम रेफर कर रहे हैं बैंक nifty के प्राइस चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम में। तो इस इंडेक्स में गिरावट काफी अधिक थी, लास्ट वीक में 2.6% से इंडेक्स गिर गया और इसकी क्लोजिंग प्राइस थी 46,594.1। तो 46,500 के लेवल को इसने डिफेंड किया। अब यहाँ पे price action को समझते हैं। तो ये एक इंपल्सिव वेव थी, करेक्शन हुआ और करेक्शन के दौरान में एक अच्छी बात क्या हुई कि ये जो मेजर गैप था, ये गैप यहाँ पर फिल होता हुआ नजर आया और उसके बाद में प्राइस में रिकवरी आई।
लेकिन इसके पहले के price action को देखें तो जब भी करेक्शन हुआ है प्राइस ईएमए 55 पर आके गिरती है और सपोर्ट लेती है। यहां भी हम देख सकते हैं तो ईएमए 55 काफी दूर है अभी दोस्तों। ईएमए 55 की जो वैल्यू है 44,539 पर है, तो गिरावट की पॉसिबिलिटी को हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ price action है जिसको पहले समझते हैं। पहले तो देखें एक राइजिंग प्राइस चैनल में ये ट्रेड हो रहा है, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, और यहां पर हम देखें ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है। जब ये करेक्शन हो रहा था तो एक संभावना थी कि प्राइस ये लोअर फाइबर को टेस्ट करेगी और ईएमए 55 को भी टेस्ट करेगी, जो हिस्टोरिकल price action सजेस्ट करते हैं। बट यहां से हो गया पुल बैक, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाई और ये देखिए कंसोलिडेशन बैंड है, ये कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रहा है। लास्ट वीक की कैंडल को अगर क्लोजली देखें तो इसे आप बेरिश एनगल्फिंग भी बोल सकते हैं और वन ब्लैक क्रो का भी फॉर्मेशन बोल सकते हैं, जो एक पावरफुल बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है। अब price action के अनुसार यहां पर अगर देखें तो प्राइस का रिजेक्शन है, प्राइस का रिजेक्शन है, यहां प्राइस का सब रेजिस्टेंस था, यहां प्राइस का रिजेक्शन है। तो 46,000 से लेकर 46,300 बैंक nifty में एक अच्छा सपोर्ट नजर आ रहा है। और इस ट्रेंड लाइन को देखें, प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है, लार्ज लोअर शैडो का फॉर्मेशन है और ये कॉन्फ्लुएंस भी है EMA 21 and volume weighted moving average का। तो ये जोन जो है एक संभावित सपोर्ट जोन निकल रहा है। अपसाइड की बात करें तो यहाँ देखिए प्राइस का सपोर्ट था, प्राइस का सपोर्ट था, ये प्राइस का रिजेक्शन है, तो 47,000 एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है और उसके बाद 47,500, तो ये एक सप्लाई बैंड के रूप में हम देख सकते हैं बैंक nifty में। अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में, तो डेली प्राइस चार्ट में बैंक nifty में डाउनसाइड मोमेंटम का एग्जॉशन नजर आ रहा है। यहां देखिए प्राइस ने यहां सपोर्ट लिया, यहां सपोर्ट लिया, यहां सपोर्ट लिया, तो ये कहीं ना कहीं ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस था, तो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन हुआ था जिसका यहाँ ब्रेकआउट हुआ था। तो ऑब्वियसली ये दोनों trend line trading range narrow होती जा रही है क्योंकि सिमेट्रिकल ट्रायंगल है, तो ये दोनों ट्रेंड लाइन के बीच का जोन इमीडिएट सपोर्ट एरिया है जहां पे प्राइस ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक स्पिनिंग टॉप का फॉर्मेशन किया और सपोर्ट लिया है।
तो अगर लास्ट कैंडल के लो को देखें तो वो है 46,310 और इसीलिए ये अपर फाइबर इमीडिएट सपोर्ट है। और उसके बाद यहाँ देखें प्राइस का सपोर्ट है, यहाँ मल्टीपल प्राइस का रेजिस्टेंस है, तो 46,000 अनदर सपोर्ट है। तो ये इमीडिएट सपोर्ट एरिया के रूप में एक्ट करने की संभावना है। लेकिन अगर प्राइस इसके नीचे गिरी तो फिर करेक्शन डीपर हो सकता है और वो करेक्शन हो सकता है समथिंग अराउंड, uh, 45,600 के आसपास में। अब हम रेफर कर रहे हैं फिन nifty के प्राइस चार्ट को, nifty फाइनेंशियल सर्विसेज इंडेक्स को। इसकी क्लोजिंग हुई 20,530.35, तो 20,500 के लेवल को डिफेंड किया। price action करीब करीब बैंक nifty से मिलता नजर आ रहा है। ये देखिए राइजिंग प्राइस चैनल है, यहाँ पे प्राइस ट्रेड हो रही है और लोअर फाइबर सपोर्ट है। यहाँ पे इसने लोअर फाइबर को यहाँ टेस्ट कर लिया है और ये गैप भी फिल हो गया है। इस कारण से यहाँ देखें तो इमीडिएट डिमांड एरिया है 20,400 से 20,500। ये कंसोलिडेशन बैंड अपने आप में अच्छा डिमांड एरिया है। लास्ट वीक की कैंडल एक वन ब्लैक क्रो कैंडलस्टिक पैटर्न है और ये जो लेवल है जहाँ प्राइस का कंसोलिडेशन है ये इमीडिएटली सप्लाई बैंड है। चलिए अब डेली प्राइस चार्ट में चलते हैं। तो डेली प्राइस चार्ट में अगर हम देखें तो यहाँ भी बैंक nifty जैसा ही फॉर्मेशन नजर आ रहा है। यहाँ पर देखें तो प्राइस में स्पिनिंग टॉप बना है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में और ये जो काउंटर ट्रेंड लाइन है जो पहले रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रही थी वो एक सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। यहाँ भी हम एक ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं। कैसे खींच सकते हैं, ये देखिए मैंने एक ट्रेंड लाइन खींची तो ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट है, सपोर्ट है, तो ये प्रॉब्ली ये जो जोन है जो 20,000 से 20,400 से 20,500 का जोन है, ये इमीडिएट डिमांड एरिया है और ये एंटायर कंसोलिडेशन बैंड एक रेजिस्टेंस के रूप में हम देखेंगे और वो, अ, इंटरवीन करेगा E M A 21 and, uh, moving averages intervene करेंगे जो रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूँ, ये आप ध्यान से देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन क्यों सिग्निफिकेंट है। बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है इसको 21,150 के आसपास में। ये देखिए मल्टीपल सपोर्ट है, यहाँ काफी बड़ा गैप है जिसके गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, तो ये अब बार-बार ये प्राइस रिजेक्ट इसीलिए इसमें से हो रही है। तो इस वीडियो में जो हमने एनालिसिस की और price action को समझने की कोशिश की, तो मार्केट में वोलेटिलिटी अधिक है और इसके अलावा कई रेजिस्टेंस हैं जो इंटरवीनिंग रेजिस्टेंस है जो मार्केट को दिक्कत पहुँचा सकते हैं अपसाइड मूव में।
तो ये वक्त है मार्केट में कि जब तक मार्केट में इस तरह के price action है तो हमें एक कॉशियस अप्रोच रखना होगा। खास करके अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो बहुत एनालिसिस करने के बाद, मल्टीपल कॉन्फ्लुएंस का पता लगाने के बाद ही ट्रेडिंग डिसीजन लें। और कोई अगर इंटरवीनिंग रेजिस्टेंस आ रहा है मार्केट में जो विद इन वन आवर आ रहा है तो बेहतर है कि उस ट्रेड को अवॉइड करें, क्योंकि रिस्क ज्यादा हो सकता है। कई बार नहीं ट्रेडिंग करना भी एक डिसीजन होता है। तो ऐसे मार्केट कंडीशन में जहां पे बहुत सारे इंटरवीनिंग रेजिस्टेंस है तो रिस्क टू रिवार्ड रेशियो का शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट्स जरूर कीजिएगा। आपके कमेंट्स का हमें हमेशा इंतजार होता है। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अतिशीघ्र।